तो good afternoon all of you. अच्छा, कल हम लोग सुबह क्लास करेंगे, ठीक है? तो रफली टाइम है ग्यारह बजे, या तो या तो साढ़े ग्यारह होगा या फिर साढ़े दस होगा, ठीक है? तो कल का मैं एग्जैक्ट टाइम बता दूंगा, कल हम लोग सुबह क्लास करेंगे। और अभी तुम लोग का जैसे तीन चार जो क्वेरी आया है कल का क्लास के बाद में, पहले ये था कि क्या डेली क्लास होगा? हाँ, डेली क्लास होगा, कोई एक दिन हो सकता है ऑफ हो बीच में, बट अभी रेगुलर क्लास होगा। दूसरा ये है क्या हम लोग को आर का जो बेसिक्स है वो रिकॉर्डिंग से देखना है? हाँ, वो रिकॉर्डिंग से देखना है। आर का शुरू का दस क्लास जो कोई चैप्टर से रिलेटेड नहीं है वो आप लोग को रिकॉर्डिंग से देखना है। जो लेटेस्ट रिकॉर्डिंग हमने कंटेंट ब्राउजर का जो हमारा है एंड फॉर मैकबुक यूजर्स जो ड्राइव लिंक है वो हमने अपडेट कर दिए हैं। आप लोग प्लीज एक दिन में एक आर का रिकॉर्डिंग देखना ही देखना है। ये हम लोग कल ही डिस्कस कर लिए थे कि हम लोग को दोनों को साइमल्टेनियसली मैनेज करके चलना है, ठीक है, चाहे वो पेपर ए हो चाहे वो पेपर बी हो। हम यहाँ से पेपर ए पुश कर रहे हैं धीरे धीरे करके। अब देखो <clears throat> अभी धीरे धीरे करके तुम लोग का जो क्लास ड्यूरेशन है वो पांच घंटा हो जाएगा, ठीक है। बट अब पूरा पॉसिबल नहीं है क्योंकि अभी टाइम हल्का सा कम है, बट तुम लोग तो घर पे पूरा टाइम खाली हो, तो जैसे मान लो अभी शाम को घर गया, क्या करोगे? चिल आउट नहीं करना है, तो क्या करना है, लैपटॉप ऑन करके आर का एक वीडियो देखना है। हो सकता है उसमें तुम लोग को टेन परसेंट ही समझ में आए, उसी वीडियो को दोबारा देखो, ऐसा होगा नहीं पूरा चीज समझ में आ जाएगा, but still I am telling you, ठीक है। ग्रुप में तुम्हारे सीनियर्स हैं, सीनियर्स मतलब जो एक साल दो साल तीन साल से सेमी पेपर कर रहे हैं, ठीक है। तो आ, मतलब आ, जो लोग पहले कोचिंग ले चुके हैं तो वो लोग तुमको हेल्प करेंगे, गाइड करेंगे कि हाँ ये आर ऐसे डाउनलोड होता है। तो ग्रुप में आपको अपना क्वेरी पोस्ट करना है, ठीक है। तो जो भी टाइप का क्वेरी है उसको ग्रुप में पोस्ट करना है और ऐसे गंदगी नहीं मचाना है। जैसे कुछ कुछ बच्चा लोग लिखता है कल क्लास है ना, तो है कि ना, मैंने कल क्लास होगा ना, जब लिख दिए टाइमिंग ये इतना बजे मतलब क्लास है, जस्ट आधा घंटा पहले लिखता है आज क्लास है ना, तो बाकी लोग कंफ्यूज हो जाता है कि आज क्लास है कि नहीं, ठीक है। तो ऐसा मत करना, ठीक है। और एक दो जो मेरे को लगता है, जैसे अगर किसी को भी बेसिक्स में प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे एपीजीपी हो गया या फिर कोई बेसिक कॉन्सेप्ट जैसे इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, मैट्रिसेस, ठीक है, एकदम रॉ, जैसे कल मैं बेसिक प्रोबेबिलिटी पढ़ाया, खाली एक वो पढ़ाया, उसमें भी अगर किसी को प्रॉब्लम हो रहा है तो हम लोग और नीचे स्तर पे जाके भी करा सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग के पास में रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, ठीक है, मैथ्स और स्टैट्स के, तो जिसको भी प्रॉब्लम है वो श्रद्धा से क्लास के बाद में वो सारा रिकॉर्डिंग ले सकता है, only if it is required. मैंने ऐसा मत समझो फ्री में मिल रहा है तो ले लेते हैं, कोई रिक्वायर्ड है, लगता है कि मेरे को थोड़ा अपना बेस को स्ट्रॉन्ग करना है तो ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग लगाना, यस।
Oh sure, please send the request. एक दो और क्वेरी, कब तक खत्म हो जाएगा सिलेबस? जुलाई एंड। ऐसा बोलेंगे नहीं जुलाई एंड, अगस्त मिड तक का टाइम लेके करेंगे, बट हाँ जुलाई एंड को खत्म हो जाएगा। और तुम उठना मत, नहीं तो तुम उठ जाएगा, ठीक है? It is very expensive. या मैंने तुमको तुम्हारा टेंशन था, रॉड से लग जाएगा, ठीक है, देख के उठना। चलो हेडिंग लगाना। नहीं आया भाई तेरा रिक्वेस्ट, आएगा तो मैं एक्सेप्ट कर लूंगा, ठीक है। Cumulative distribution function, cumulative distribution function, ठीक है, ध्यान से सुनना और सुनते जाना। क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, तो इसका मतलब क्या होता है? Probability up to point X. बात को सुनना, ध्यान से सुनो। अप टू पॉइंट एक्स का मतलब क्या है? उस पॉइंट तक का प्रोबेबिलिटी, उस पॉइंट तक का प्रोबेबिलिटी। कल हम लोग क्या कर रहे थे? इस पॉइंट पे कितना प्रोबेबिलिटी है। आज हम लोग बोल रहे हैं इस पॉइंट तक कितना प्रोबेबिलिटी है, दोनों में फर्क है, ठीक है। तो इसका नोटेशन लिखना, नोटेशन लिखना। स्मॉल एफ मतलब होता है पीडीएफ, कैपिटल एफ मतलब होता है सीडीएफ, ठीक है। तो इसका capital F X small x, ठीक है। Now this is equal to probability capital X is less than equal to small x. उस पॉइंट तक का कितना प्रोबेबिलिटी है। Throwing a die and getting a number less than equal to 3, तो लेस देन इक्वल टू 3 में क्या आ जाएगा? 1 2 3 है कि नहीं? तो 1 by 6, 1 by 6, 1 by 6, the answer is 3 by 6। Clear? एक फीलिंग आ रहा है, सम का फीलिंग आ रहा है, सम का फीलिंग आ रहा है ना, मतलब उस पॉइंट तक जितने भी सारे प्रोबेबिलिटीज है सबको मैं क्या कर दूंगा? सम कर दूंगा, ठीक है। चलो अब एक एग्जांपल देखना किस तरीके से इसको बनाया जाता है, ठीक है। अपना वो जो कॉइन वाला एग्जांपल था ना, दो कॉइन टॉस कर रहे हैं वगैरह वगैरह, वही एग्जांपल को लेकर चल रहे हैं। अगर x जीरो से कम है तो जीरो होगा, ठीक है। इधर देखो, अभी कॉपी मत करो। जैसे ही x जीरो को टच कर रहा है बट वन से कम है, तुम लोग पहले पॉइंट्स आइडेंटिफाई करना है कि कौन कौन से पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी है। कौन कौन से पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी था सर? 0, 1 एंड 2, राइट। तो जीरो को जैसे ही टच करेगा वैसे ही प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा? 1 बाई 4।
ठीक है। फिर जैसे ही वो वन को टच करेगा बट वो टू से कम होगा, तो वन को जैसे ही टच कर रहा है इसका मतलब क्या है, जीरो वाला भी प्रोबेबिलिटी आ जाएगा। तुम लोग जैसे जैसे सीडीएफ में आगे बढ़ते जाओगे वैसे वैसे प्लस प्लस करते जाना, ठीक है। तो one by four plus two by four क्या हो जाएगा, थ्री बाई फोर। एंड जैसे ही वो टू या फिर टू से ज्यादा हो जाएगा द आंसर is one. अब एक चीज समझना, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये मैंने सीडीएफ बना दिया, ठीक है। इसको पहले कॉपी कर लो, इसको पहले कॉपी कर लो। हेडिंग लगाया है क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन सीडीएफ, ठीक है। कल पढ़े थे probability distribution function which is PDF, ठीक है। हम लोग के एडमिशंस खुले हुए रहते हैं, ठीक है। कभी भी मतलब एग्जाम के तीन दिन पहले, चार दिन पहले अगर कोई तुम्हारा फ्रेंड पूछता है कि वहां पर एडमिशन हो जाएगा क्या, तो ऐसे मत देखना जगह ही नहीं होता है, बोलना यस पूरा खाली है, कभी भी आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। ऐसे हेल्प करना चाहिए एक दूसरे को। वो देखा है ना जय हो, जय हो देखा है तुम लोग, क्या बोलता है उसमें, तीन, हाँ तीन, वो thank you मत बोला करो, अच्छा पढ़ाते thank you नहीं बोले, तीन जन को और ऐसे करके, ठीक है। ऐसे तुम भी पढ़ेगा, तुम्हारा दोस्त भी पढ़ेगा, संग संग ऐसे बैठ के पढ़ा करो, ठीक है। बैचेस हमारे चलते ही रहते हैं, ठीक है, बस तुम लोग ले आओ बस, ठीक है। तो ठीक है, यहाँ पर probability up to point x, ठीक है। अब इसके बाद एक चीज समझना, अगर हम लोग को पीडीएफ से सीडीएफ पे जाना है तो हम लोग करेंगे प्लस, और अगर हम लोग को सीडीएफ से पीडीएफ में आना है तो हम लोग करेंगे माइनस, ठीक है। बहुत सिंपल है, इसको भी कॉपी कर लो, ठीक है। इसके बाद में एक नोट लिखो फटाफट, बी फास्ट, नोट लिखो, लिखो whenever we are asked to calculate probabilities, फटाफट लिखना, whenever we are asked to calculate probabilities and we are given CDF, फिर से रिपीट कर रहा हूं, whenever we are asked to calculate probabilities and we are given CDF, ठीक है, comma, we will always convert it to a PDF, we will always convert it to a PDF and then calculate the probabilities. We will always convert it to a PDF and then we will calculate the probabilities. Whenever we are given CDF and we are asked to calculate the probabilities, we'll always convert it to a PDF and then we'll calculate the probabilities. Sir, Hindi, Hindi का मतलब है कि जब भी हम लोग को सीडीएफ देगा और बोलेगा प्रोबेबिलिटी निकालो, तो सीडीएफ से प्रोबेबिलिटी नहीं निकालेंगे, सबसे पहले उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे और फिर प्रोबेबिलिटी निकालेंगे। इसका रीजन मैं तुमको देता हूं, ठीक है, एक सेकेंड। अब जैसे ये मेरा सीडीएफ है, अब इस पे खाली गौर करना, x is greater than equal to 2। अब अगर तुमसे प्रोबेबिलिटी पूछ देगा, probability x is greater than equal to 2, तुम उछल के बोलेगा 1, the answer is no, 1 answer नहीं है, 1 आंसर नहीं है। ग्रेटर देन इक्वल टू मतलब 2 या फिर 2 से ज्यादा, और 2 या फिर 2 से ज्यादा होने का प्रोबेबिलिटी क्या है, 1/4, क्योंकि तुम्हारे दिमाग में वो पीडीएफ बैठा हुआ है। तो कभी भी सीडीएफ देगा, पहले माइनस माइनस करके हम लोग उसका पीडीएफ निकालेंगे और पीडीएफ से फिर हम लोग प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, ठीक है। इस पे आगे भी हम लोग सम्स और करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब इधर ध्यान देना, इधर ध्यान देना। अब हम लोग बनाएंगे ग्राफ, इधर ध्यान दो। सबसे पहले हम लोग ग्राफ बनाएंगे पीडीएफ का, ठीक है। इधर देखो, इधर देखो, x probability capital X is equal to small x, ठीक है। तो 0 1 एंड 2, ठीक है। अब इधर ध्यान देना, तो 0 पे मेरा हाइट कितना होगा, 1/4, 1 पे हाइट कितना होगा, सॉरी 1 पे हाइट कितना होगा, 2/4, एंड 2 पे हाइट कितना होगा, 1/4। हाइट मतलब प्रोबेबिलिटी, और सब जगह पे पॉइंट्स पे प्रोबेबिलिटी कितना है, 0, ठीक है। तो यहां पर मैं एक्स एक्सिस में क्या माप रहा हूं, एक्स एक्सिस में क्या माप रहा हूं, एक्स, एक्स का वैल्यू, और वाई एक्सिस में क्या माप रहा हूं, प्रोबेबिलिटी, पीडीएफ, ठीक है। इसको बना लो तुम लोग। अब उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट चलते हैं सीडीएफ में, यहां पर एक्स आ गया। अब यहां पर क्या आ जाएगा, probability capital X is less than equal to small x, तो यहां पर आ जाएगा मेरा 1/4, यहां पर आ जाएगा मेरा 3/4 और यहां पर आ जाएगा मेरा 1, ठीक है। अब ध्यान देना, 0 1 और 2, इधर देखो, मेरे तरफ देखो, सब लोग मेरे तरफ देखो। एक चीज समझ लेना, जैसे ही 0 को टच करेगा वो हाइट लेगा 1/4 का, फिर जा रहा है जा रहा है जा रहा है, जैसे ही 1 को टच करेगा हाइट लेगा 2/4 और का, फिर जा रहा है जा रहा है जा रहा है जा रहा है, जैसे ही 2 को टच करेगा हाइट लेगा और फिर ऐसे कांस्टेंट हो जाएगा। यहां पर टोटल प्रोबेबिलिटी वाला फील लो। मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं, मैंने 2 कॉइन टॉस किया, 5 या फिर उससे कम हेड आने का क्या प्रोबेबिलिटी है? श्योर इवेंट है, क्योंकि अगर तुमने 2 कॉइन टॉस किया है तो मैक्सिमम कितना हेड्स आ सकता है, 2, तो 5 या फिर उससे कम ही तो होगा ना, तो it is a sure event. तो यहां पर मैंने 2 कॉइन टॉस किया है, 2 या फिर 2 से कम हेड आने का प्रोबेबिलिटी बताओ, द आंसर इज 1, क्योंकि जब 2 कॉइन टॉस किया है तो मैक्सिमम कितना हो सकता है, 2। Is it clear? Okay, copy कर लो इसको।
कॉपी हो गया? ये इलेवन ट्वेल्व नहीं चल रहा है, ठीक है। तो एक चीज हम बता देते हैं, जैसे इलेवन में क्या होता है, इतना सिलेबस रहता है तो देने के लिए पहले तुम्हारा प्री बोर्ड्स होता है, फिर बोर्ड्स का प्री होता है, फिर बोर्ड्स होता है। यहाँ पर नहीं है, प्रोफेशनल एग्जाम है ये, ठीक है। वहां पर टीचर बता देता है कि क्या-क्या आने वाला है, यहाँ पर नहीं पता चलेगा कि क्या-क्या आने वाला है। एक चैप्टर मैं तुमको बताता हूँ, मैं सीए इंटर का एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। There was a chapter called as tax holiday. मेरे को लगा आएगा नहीं, दो पेज का चैप्टर था, मैं छोड़ दिया, मैं पेपर में रो दिया था, वही चैप्टर से पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आया था। ये प्रोफेशनल एग्जाम है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा कोई डिमार्केशन नहीं होता है कि इससे आएगा इससे नहीं आएगा। जो चैप्टर छोड़ के जाएगा, ये मेरा वरदान है देखना, उसी से आएगा, क्योंकि मेरे संग हमेशा ऐसे ही होते आया है, उसके बाद से कुछ छोड़े ही नहीं। तो ये कभी भी इसमें अगर पढ़ रहे हो तो पूरा पढ़ना है, पेपर ए पेपर बी दोनों संग में पढ़ना है, एमएस वर्ड का टाइपिंग भी करना है। अगर तुम कोई भी एक पार्ट में वीक है तो मतलब तुम फेल, फेल हो जाएगा, बहुत सीधा सा बात है। अगर मान लो तुम खाली पेपर ए तुमको अच्छा लग रहा है, तुम पेपर ए में एकदम हंड्रेड में हंड्रेड ले आए तो भी तुम फेल हो जाएगा, क्योंकि हंड्रेड में हंड्रेड आता नहीं है, नाइन्टी भी आएगा तो भी तुम फेल हो जाएगा। तो ये चीज हमेशा दिमाग में रखना कि मेरे को एमएस वर्ड का टाइपिंग हम लोग धीरे धीरे करके बताएंगे, ठीक है। तो तीनों चीज को बैलेंस करके तुमको चलना है और बहुत ज्यादा प्रेशर भी नहीं लेना है कि एकदम बहुत ज्यादा प्रेशर हो गया है, टेंशन, वैसा कोई बात नहीं है। स्टे नॉर्मल, एकदम धीरे धीरे करके अपना डेली डेली का पढ़ाई डेली करना है, ठीक है। आ जाओ next, conditions for a valid CDF. Conditions for a valid CDF, ठीक है, conditions for a valid CDF लिखना। सबसे पहला, fx should be greater than equal to zero. दूसरा, fx should be an increasing function of x. तीसरा, fx infinite should be equal to one. Basically जो लास्ट प्रोबेबिलिटी है, लास्ट वैल्यू का जो होगा, because total probability always sums up to one. ठीक है, कॉपी कर लो इसको।
F x should be an increasing function of x का मतलब क्या होता है? जैसे जैसे मेरा एक्स बढ़ेगा वैसे वैसे मेरा एफ एक्स भी बढ़ना चाहिए। अगर मान लो एक्स बढ़ा और एफ एक्स गिरा, इसका मतलब क्या है? There is some point where there is negative probability जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इस पे एक केस स्टडी करेंगे, लिखो क्वेश्चन लिखना, कॉपी हो गया ला? मैं केसेस बताऊंगा, तुमको बताना है कि ये वैलिड पी वैलिड सीडीएफ है कि नहीं है, ठीक है। चलो एफ वन, अभी कॉपी मत करना, रुक जाओ। एफ थ्री, एफ फोर, कौन है? माइक ऑफ करो। ये दिया हुआ है zero point three, zero point five, zero point eight, one point two, बोलो। Not a valid CDF क्योंकि वन को एक्सीड कर गया है, ठीक है, तो ये वाला नहीं होगा। दूसरा zero point five, zero point four, zero point seven one नहीं होगा क्योंकि एक्स बढ़ा और एफ एक्स गिर गया, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। Next zero point two five, zero point six one, zero point eight three one, valid CDF. क्यों? सब कंडीशन मीट हो रहा है, ठीक है। लास्ट टोटल प्रोबेबिलिटी वन है, इंक्रीजिंग है और सारा पॉजिटिव भी है, ठीक है। कॉपी कर लो इसको। डन। नेक्स्ट, अब एक क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ठीक है। मैं एफ एक्स दे रहा हूं तुम लोग को, ठीक है, एफ एक्स मैं दे रहा हूं, एफ एक्स मैं दे रहा हूं। When x is less than one it is zero. जैसे ही x one को टच करता है बट फोर से कम होता है तो उस समय हो जाएगा वन बाई थ्री। जैसे ही वो फोर को टच करता है बट वो सिक्स से कम रहेगा, समय हो जाएगा हाफ। जैसे ही वो सिक्स को टच करता है बट वो टेन से कम रहेगा, समय हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। और जैसे ही वो दस या फिर उससे ज़्यादा होता है, ठीक है, उसके लिए हो जाएगा मेरा वन, ठीक है। ये कॉपी कर लो, पहले ये एफ एक्स है।
पहले आराम से इसको कॉपी कर लो। Whenever we are given CDF and we are asked to calculate probabilities, we'll first convert it to a PDF. अब ध्यान देना इधर में कौन कौन से पॉइंट्स पे प्रोबेबिलिटी है, ये कैसे पता लगेगा, किसको किसको छूते ही प्रोबेबिलिटी बढ़ गया, जैसे वन, फोर, सिक्स और टेन, ठीक है। तो वन को छूते ही प्रोबेबिलिटी कितना हो गया, वन बाई थ्री, ठीक है। फिर फोर को छूते ही टोटल प्रोबेबिलिटी कितना हो गया, हाफ। तो टोटल प्रोबेबिलिटी हाफ है, मतलब फोर पे कितना है, half minus one by three, six पे कितना है, फाइव बाई सिक्स माइनस, और टेन पे कितना है, वन माइनस फाइव बाई सिक्स, ठीक है। चलो पीडीएफ बना लो इसका, ठीक है। तो पीडीएफ में मेरा क्या आ जाएगा, X one four six and ten, ठीक है। यस नंदिनी बोलिए। नहीं, क्योंकि उस पर कोई प्रोबेबिलिटी है ही नहीं ना, नहीं तो प्रोबेबिलिटी बढ़ता ना छूते ही। हाँ, तो वन पे कितना है, वन बाई थ्री, फिर half minus one by three is what, one by six. ए आपका नाम क्या है? हम्म, नहीं आपके पीछे, हम्म, राजनंदिनी। एक चीज बताना, वन बाई थ्री बड़ा होता है ना वन बाई सिक्स बड़ा होता है? वन बाई सिक्स बड़ा होता है, वेरी गुड। वन बाई थ्री बड़ा होता है, एक्सीलेंट। ये आगे काम आएगा, ठीक है। जब ग्राफ बनाते हैं ना, अभी जो ग्राफ बनाए थे तो पहले लिखता है वन बाई थ्री, फिर लिखता है वन बाई सिक्स। तो हम पूछे कि कौन सा बड़ा, बोला one by six, one by six छोटा है, ठीक है, वन बाई थ्री बड़ा है। One by three, one by six, five by six minus half is what, ठीक है। कॉपी कर लो पहले इसको, ये मैंने डिस्ट्रीब्यूशन बना लिया, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। अब इसके बाद में हम लोग प्रोबेबिलिटीज निकालेंगे, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटीज हम लोग निकालेंगे कैसे, ध्यान देना इधर देखो। सबसे पहले हम लोग को निकालना है प्रोबेबिलिटी, ये वाला बताओ क्या होगा, दो से बड़ा छह या फिर छह से छोटा। तो दो से बड़ा और छह या फिर छह से छोटा में कौन सा आ जाएगा, चार और छह। चार और छह पे क्या क्या है, one by six plus one by three which is half, ठीक है। मजा आया? अब ऐसे बहुत सारे दे रहे करो, मजा लो। चलो कॉपी हो गया।
चलो x is equal to four, four पे कितना प्रोबेबिलिटी है? वन बाय, ठीक है। X is greter than equal to ten, दस या फिर उससे ज्यादा, वन, वन, यही तो सिखाना था, दस या फिर उससे ज्यादा, तो दस पे ही तो एक प्रोबेबिलिटी है, तो दस पे कितना प्रोबेबिलिटी है? दस पे प्रोबेबिलिटी है वन बाई सिक्स, तो आंसर क्या हो जाएगा? वन बाई सिक्स, नॉट वन, दस या फिर उससे ज्यादा। और सीडीएफ में greater than equal to ten का रेंज के लिए cumulative probability will be one, because the last probability is at ten, ठीक है। ग्रेटर देन फोर मतलब फोर नहीं, half. Greater than equal to four मतलब फोर को भी लो, ठीक है। कॉपी कर लो इसको। इसके बाद खुद से बनाओ तो पीडीएफ सीडीएफ का ग्राफ बनाओ तो खुद से, फिर हम बनाएँगे, मैच कर लेंगे, ठीक है। चलो पीडीएफ का ग्राफ, पॉइंट्स एक चार छह दस, एक चार छह दस, नीचे क्या आएगा? अरे नीचे क्या आएगा? हाँ वन बाय सिक्स। ऊपर क्या आएगा? चलो बोलो, पहले वन बाई सिक्स था ना, पहले वन बाई थ्री था, क्या था पहले? पहले क्या था? वन पे कितना है? वन बाई थ्री, तो पहले क्या आएगा? One by three, one by six, one by three, one by six. Vishal Jain, समझ में आ रहा है? ऑनलाइन वाला बच्चा लोग प्लीज अपना सब लोग शहर का नाम लिखो तो। तू कौन से देश से आई बताओ, ये बताओ, सब लोग चैट बॉक्स में लिखो। विशाल जैन हैदराबाद, हाँ एक एक करके लिखो फटाफट। पुणे, अमरावती, फिर लिख रहा है भटिंडा, बैंगलोर, दिल्ली, बैंगलोर, नागपुर, लखनऊ, गुड़गांव, अहमदाबाद, गुजरात, अहमदाबाद, नेपाल, पुणे, दिल्ली, दिल्ली, अहमदाबाद, Kolkata, Udaipur, Jaipur, Purulia. Thank you. No, I am fitness freak, sorry.
ठीक है, पुरुलिया, वेरी गुड। मतलब देखो कितना डाइवर्सिटी है, मतलब पूरा भारतवर्ष से लोग जुड़ रहे हैं, ठीक है। अरे फॉरेन स्टूडेंट्स को देखते मेरा इंग्लिश निकल जाता है, मतलब एकदम जैसे तुम लोग सब ठीक हो ना, मतलब तो कोई बाहर से ऐसे आता है यूके, मेरा फिर इंग्लिश एकदम पूरा। Yes, x greater than four, half, क्योंकि चार को नहीं लेना है ना, चार से ज्यादा में क्या आएगा, छह और दस, तो छह और दस का टोटल करेंगे। ये हो गया। सीडीएफ का देखो, सीडीएफ का देखो, एक चार छह दस, एक सेकेंड रुको, one by three, half, five by six और वन, ऐसे सीढ़ी चढ़ेंगे। यस और नो, यस और नो बोलो। एक चार छह दस, यहां पर एक्स और वाई एक्सिस में क्या मापेंगे, प्रोबेबिलिटी एक्सिस। चलो ठीक है, हो गया। एक और कर लो, डन। एफ एक्स दिया हुआ है, x is less than minus one पे जीरो, फिर जैसे ही माइनस वन को टच करेगा बट वन से कम रहेगा वन बाई फोर, फिर वन को टच किया बट थ्री से कम है, फिर थ्री को टच किया बट फाइव से कम है, and x is greater than equal to five one. ठीक है, ये मेरे को सीडीएफ दे दिया है। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, पीडीएफ के लिए पॉइंट्स आइडेंटिफाई करिए, minus one, one, three, five. तो माइनस वन पे कितना है, one by four minus zero, one पे कितना है, half minus one by four, three पे कितना है, three by four minus half, और फाइव पे कितना है। ओके निशी मित्रुका जी, आप तो अगले क्लास के लिए कितना जल्दी आ गए। डन, ये तुम लोग पीडीएफ बना लेना, ठीक है। अब मैं प्रोबेबिलिटी दे रहा हूं।
Probability x is less than equal to 3, probability x is equal to 3, probability x is less than 3, probability x is greater than equal to 1, probability minus 0.4 से 4। निकालो। ए मेरे तरफ देखो, मेरे तरफ देखो, लेस देन इक्वल टू 3 मतलब क्या? माइनस वन, वन और 3, three by four, three by four, one by four, two by four, greater than equal to 1, 1 3 5, minus zero point four. ए एक सेकेंड, नंबर लाइन सोचो तो एक बार, नंबर लाइन सोचो एक बार। तो माइनस वन के बाद आता है minus zero point four, minus one पहले हो गया, फिर माइनस जीरो पॉइंट फोर ना, तो माइनस वन नहीं आएगा। तो माइनस जीरो पॉइंट फोर से फोर में क्या आएगा? क्या आएगा? 1 और 3, तो क्या होगा? वेरी गुड, ठीक है। अब इसके बाद में ये देखो, हाँ बोलो, 3 से बड़ा और 5 से छोटा, हट, 3 से बड़ा और 5 से छोटा, तो 3 और 5 दोनों ही नहीं आएगा। जीरो, जीरो कौन बोला? वाह विधि, विधि अग्रवाल बोली ना जीरो। कौन बोला जीरो? कौन बोला? मोक्ष बोला। तुम लड़की का आवाज में बोला मोक्ष? अच्छा मोक्षिता जैन, वो तो मोक्षिता है, ठीक है, जीरो। <clears throat> वेरी गुड। नेक्स्ट, ये वाला करके दिखाना, 3 या फिर उससे बड़ा और 5 से छोटा। और अगर मैं ये बोलूं कि 3 या फिर उससे बड़ा और 5 या फिर उससे छोटा तो two by four. Very good Harsh, very good. अब इसका वो बना दो, क्या बना दो? ग्राफ बना दो, ठीक है। इधर से कुछ आएगा नहीं लेकिन एग्जाम में, यही तो है ना, जब तक समझ में आएगा तो कुछ आएगा नहीं, जब नहीं समझ में आएगा उससे सब कुछ आएगा। सर हमको टफ लग रहा है, हम छोड़ रहे हैं, टफ लग रहा है, दिस टफ। ग्राफ बनाओ।
हो गया क्या? ऐ सुनो सुनो इधर एक मिनट। ग्राफ में यहां पर आएगा माइनस वन, वन, थ्री और फाइव। सेम चीज है, यहां पर हम लोग मापेंगे एक्स और यहां पर probability capital X is equal to, यहां पर आ जाएगा मेरा वन बाय फोर, सबका हाइट सेम। बोलो हाँ, बोलो ना हाँ। और यही अगर हम लोग वो बनाएंगे तो माइनस वन से ऐसे वन तक, ठीक है, बना दो पूरा, हम देख रहे हैं। आगे बढ़े, आगे बढ़े। हेडिंग लगाना सीआरवी, कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल, ठीक है, कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल, ठीक है। सबसे पहले लास्ट वाले में हमने पढ़ा था प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, अब यहां पर हो जाएगा पीडीएफ, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, ठीक है। हेडिंग लगाना प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, ठीक है, पीडीएफ पीडीएफ, ठीक है। ओके वेट, इधर देखो, हम लोग वहां पर लिखते थे ना probability capital X is equal to small x, ये यहां पर नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं? लिखो ऐसे, लिख के काट के लिखो, लिख के काट के लिखो, इसी का पैसा है, ठीक है, लिख के काट के लिखो। Probability not defined at a particular point, ठीक है, तो नोटेशन क्या बन जाएगा? एफ एक्स, ठीक है, F x is the notation. इसके बाद में लिखना conditions for a valid PDF, conditions for a valid PDF. ऐसे सब लोग मेरे तरफ देखो एक बार, एक सेकंड सुनो, एक चीज बोल रहे हैं हम, बोले कि एक पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी है नहीं, और याद है कल वाला क्लास, कल वाले क्लास में क्या था, क्या था?
क्या था कि अगर हम लोग को सम करना है ओवर अ कंटिन्यूअस रेंज तो हम लोग क्या यूज करेंगे? इंटीग्रेशन, ठीक है। तो कंडीशंस ये लिख दिया, इसका नोटेशन है, ये ये मेरा है नोटेशन, नोटेशन, ठीक है। कॉपी हो गया पूरा? डन, कॉपी हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट हेडिंग लगाना, conditions for a valid PDF, ठीक है। अब ध्यान देना, तो क्या हो जाएगा, f x should be greater than equal to zero, ठीक है। और दूसरा क्या हो जाएगा, integrating over the range of x, f x should be f x d x should be equal to one, ठीक है। अब हम लोग को क्या करना है, इंटीग्रेट करना है, और इंटीग्रेट करके मेरा जो टोटल प्रोबेबिलिटी है वो क्या आ जाएगा, वन। हाँ नंदिनी बोलो। नहीं, ये आप जैसे जो फंक्शन है ना, फंक्शन बेसिकली आपका जो रेंज है उसमें बेसिकली आपका greater than equal to zero आना चाहिए, नेगेटिव नहीं आना चाहिए। आज जैसे मैं आपको कोई भी एक पीडीएफ दूँगा तो वो पीडीएफ का बेसिकली जो वैल्यू है वो नेगेटिव नहीं आना चाहिए, बात वो है, ठीक है। आपका मैं एक रेंज मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ये कंडीशन आएगा, ठीक है। एक सेकंड देना मेरे को। अब लिखो, सबसे पहला ये लिख लिया ना, हाँ अच्छा। अब पहला क्वेश्चन लिखना, f x is six x one minus x, ठीक है। अब आप एक बार जीरो डालो तो जीरो डालने से जीरो आ रहा है, और वन डालो, वन डालने से क्या आ रहा है, नेगेटिव नहीं हो रहा है ना, तो वही चीज है, f x should be greater than equal to zero, क्योंकि नेगेटिव नहीं हो सकता है, डेंसिटी फंक्शन नेगेटिव कैसे हो जाएगा, तो इसलिए greater than equal to zero, ठीक है। अब ये हम लोग को प्रूफ करना है कि ये वैलिड है कि नहीं है, तो ये वैलिड है कि नहीं है कैसे प्रूफ करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे ओवर the range of, एक मिनट एक मिनट, डीआरवी है कि सीआरवी है ये कैसे पता लग रहा है, रेंज देख के। रेंज क्या है, कल तक क्या था वन टू थ्री फोर, आज क्या है जीरो से वन। तो चलो इंटीग्रेट करेंगे, six x one minus x d x zero से वन इज इक्वल टू, तो छह बाहर, ठीक है, एक्स का क्या हो जाएगा, x square by two minus x cube by three, zero से वन। देखो वन आ रहा है क्या, चेक करो फटाफट से।
सब लोग अपना कैमरा ऑन रखेंगे। हाँ आ रहे हैं? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा, दूसरा f x is two one minus x, same range. चलो इसको इंटीग्रेट करके देखो वन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। Let's do it. आ रहा है? सब लोग आराम से कर लो। आ रहा है? चलो f x is equal to five e to the power minus five x, ठीक है, x is greater than zero. Wait wait, इसको हम लोग को क्या करना पड़ेगा, whenever x is greater than zero हम लोग करेंगे जीरो से infinity five e to the power minus five x d x, तो फाइव बाहर e to the power minus five x by minus five, zero से इन्फिनिटी, रुक जाओ, माइनस बाहर है तो e to the power minus infinity minus e to the power zero, anything to the power zero is what, one. E to the power minus infinity, एक सेकेंड नोट में देख लेना, नोट पे देख लो, e to the power minus infinity is 1 by e to the power infinity which is tending to 1 by infinity which tends to 0. 1 by infinite is something very close to 0. So e to the power minus infinity can be approximated as 0. ठीक है, ओके, अब देख लो तो यहां पर क्या आ जाएगा, minus zero minus one which is one. Answer copy. चलो हो गया।
चलो next, put the heading gamma integration, extremely important, ठीक है। फॉर्मेट देख लो, इंटीग्रेशन 0 से infinity x to the power alpha minus 1 e to the power minus lambda x dx is gamma alpha by lambda to the power alpha. Gamma मतलब क्या होता है, एक कम का फैक्टोरियल, ठीक है। ये गामा इंटीग्रेशन है, ये फॉर्मेट में होगा तो ही हम लोग इसको अप्लाई करेंगे, वरना हम लोग इसको अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये फॉर्मेट होना चाहिए, ठीक है। इसको कॉपी करो, एक सम कराएँगे, अंदर से ठीक लगेगा। अगर तुम लोग देखोगे तो यहाँ पर x है, इसको फॉर्मेट में लाना है तो मैं क्या लिख सकता हूँ, x to the power 2 minus 1, तो मेरा अल्फा क्या हो जाएगा 2, 9 मेरा बाहर आ जाएगा, और लैम्डा क्या है मेरा 3, रेंज क्या है 0 से इंफिनिटी। तो मैं क्या बोल सकता हूं, मैं अगर इसको सॉल्व करना चाहूं, ये वाले पार्ट को अगर मैं सॉल्व करना चाहूं तो मैं क्या बोल सकता हूं इसका, अगर मेरे को इसको सॉल्व करना है तो मैं क्या बोलूंगा, 9 मेरा बाहर गया बाहर, अल्फा माइनस 1 फैक्टोरियल मतलब 2 माइनस 1 का factorial divided by lambda to the power alpha मतलब 3 का स्क्वायर, तो 1 का फैक्टोरियल क्या होता है 1, सब कुछ कट कुटा के क्या आ जाएगा 1। चेक करो पहले इसको आराम से, पहले देखो इसको फॉर्मेट से मैच कराओ इसको। कौन सा वाला?
फॉर्मूला इंटीग्रेशन जीरो से infinity x to the power alpha minus one e to the power minus lambda x d x. अगर ये फॉर्मेट रहेगा तो उसका आंसर होगा गामा अल्फा। गामा मतलब क्या? एक कम का फैक्टोरियल, ठीक है। तो गामा अल्फा क्या हो जाएगा? अल्फा माइनस वन का factorial divided by lambda to the power alpha, ठीक है। एक और करेंगे, एक और करेंगे, एक और करेंगे। एफ एक्स मेरे को दिया हुआ है thirty two x square e to the power minus four x, x is greter than zero. Start. तो इंटीग्रेशन जीरो से infinity thirty two x to the power three minus one e to the power minus four x d x. तो थर्टी टू तो मेरा बाहर आ गया, इनटू अब मेरा अल्फा क्या है थ्री, मतलब two factorial divided by four का cube. Thirty two into two is sixty four and four का क्यूब इज व्हाट, तो क्या आ जाएगा आंसर वन। देख लो, done. Next put the heading cumulative distribution function. Cumulative distribution function, cumulative distribution function, ठीक है। अब इसका फॉर्मेट देख लो, कैपिटल एफ एक्स, ठीक है। क्यूमुलेटिव में दोनों में डिस्ट्रीब्यूशन है, बट प्रोबेबिलिटी में डिस्क्रीट में है डिस्ट्रीब्यूशन, कंटिन्यूअस में है डेंसिटी, ठीक है। तो एफ एक्स मेरा ध्यान देना, integration start to x F S D S. Basically हम लोग क्या कर रहे हैं, एक जनरल एक्सप्रेशन बना रहे हैं, फिर क्या करेंगे, खाली वैल्यू पुटिंग करेंगे हम लोग। एक बार मेरा एक्स के टर्म्स में जनरल एक्सप्रेशन आ गया, फिर मेरे को जहाँ तक का प्रोबेबिलिटी निकालने बोलेगा वहाँ तक का निकाल दूँगा, बस खाली वैल्यू पुटिंग करना है, ठीक है। इसको कॉपी करो एक बार, यस।
डिस्क्रीट में होता है आपका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन और कंटिन्यूअस में आपका होता है प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, ठीक है। पहला बात ये, और दूसरा बात क्या है कि क्यूमुलेटिव में दोनों में डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। अब एक एग्जांपल लिखना, एक एग्जांपल लिखो इसका। एग्जांपल में एफ एक्स हम लोग को दिया हुआ है five e to the power minus five x, x is greter than zero. इसका मेरे को सीडीएफ बनाना है, ठीक है। इसका मेरे को सीडीएफ अगर बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगा, ध्यान देना। Capital F x is equal to integration zero to x, start कहां से हो रहा है? जीरो से, five e to the power minus five s d s. S क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि लिमिट्स में ऑलरेडी एक्स है, इसीलिए, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो, फाइव बाहर, e to the power minus five s by minus five, ठीक है, जीरो टू एक्स। सॉल्व करिए इसको तो क्या आ जाएगा, चेक करो तो यही आ रहा है क्या, one minus e to the power minus five x. Finally check करो तो यही आ रहा है क्या एक बार? हाँ बोलो। हाँ yes yes, dummy, very good. What is this capital F x? इसको हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं, probability capital X is less than equal to small x. हाँ बोलो विधि, बोलो। नहीं, क्योंकि आपका लिमिट्स में भी एक्स है और वहां पर भी एक्स है, तो वैसे ले नहीं सकते हैं। एक टाइप का डमी वेरिएबल समझ के चलो एस को। आप एस के जगह में टी कुछ भी ले सकते हो, वी कुछ भी ले सकते हो। आंसर सेम ही आएगा, बस प्रेजेंटेशन का बात होता है, समझा? अब जैसे अगर हमको बोलेगा probability x is less than equal to three निकालने, तो मैं थोड़ी वापस इंटीग्रेट करूंगा, मैं क्या करूंगा, खाली थ्री पुट करूंगा उसमें। डिस्क्रीट में हम लोग को अगर प्रोबेबिलिटी निकालने बोलता था तो हम लोग सम करते थे। यहां पर हम लोग को जहां से जहां तक का प्रोबेबिलिटी निकालने बोलेगा, हम लोग वहां से वहां तक पीडीएफ को इंटीग्रेट करेंगे। वहां से वहां तक का प्रोबेबिलिटी निकालना है तो वहां से वहां तक का हम लोग पीडीएफ को इंटीग्रेट करेंगे। सिंपल है एकदम। आज जैसे ग्रेटर देन इक्वल टू फोर बोला तो फोर सिक्स और टेन को हम लोग प्लस किए ना, वैसे यहां पर भी है, जहां से जहां तक का बोलेगा वहां से वहां तक का हम लोग पीडीएफ को इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। पहले ये कॉपी हुआ, पहले ये कॉपी हुआ, ठीक है, यहां तक पहले कॉपी कर लो, एक दो सम करते हैं अब।
अब जैसे हम लोग को एफ एक्स दे दिया है, एफ एक्स हम लोग को दे दिया है k e to the power minus three x, x is greter than zero. बोला है find the value of k, माने मान के चल रहे हैं कि ये क्या है, वैलिड है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, इंटीग्रेशन जीरो से infinity k e to the power minus three x d x is equal to one. अब यहां से पहले के का वैल्यू सॉल्व करिए, फटाफट से सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है। के बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट है, e to the power minus three x by, अरे बाय माइनस थ्री, फिर क्या करेंगे, वैल्यू पुटिंग जीरो से इंफिनिटी। चलो सॉल्व करो के का वैल्यू थ्री, गामा इंटीग्रेशन से भी कर सकते हैं। एक्स नहीं है तो एक्स को ला सकते हैं, x to the power one minus one, तो मेरा अल्फा क्या हो जाएगा वन। आराम से करो इसको। क्या हुआ, हो गया, हो गया, हो रहा है, सबका आया के का वैल्यू थ्री। हाँ, अब इसके बाद में हम लोग को बोल रहा है, हम लोग को निकालना है प्रोबेबिलिटी 0.5 एक्स वन। इधर देखो, मेरे तरफ देखो, 0.5 से 1 तक का प्रोबेबिलिटी निकालने बोल रहे हैं, तो क्या करेंगे, 0.5 से 1 में इंटीग्रेट कर देंगे पीडीएफ को 3 e to the power minus three x d x. अब इसको सॉल्व करिए, तो सॉल्व करने में क्या आ जाएगा, 3 e to the power minus three x by minus three, zero point five से 1, तो minus e to the power minus three minus e to the power minus one point five है, e to the power minus one point five minus e to the power minus three. Solve करके देखो इसको, यही आ रहा है क्या, चेक करो सब लोग। यस, सीडीएफ <coughs> उस पॉइंट तक का प्रोबेबिलिटी बताता है, क्यूमुलेटिव। हाँ अनुश्री गुप्ता ठीक है, आगे बताएंगे, रुको धीरे धीरे बताएंगे, रुक जाओ। ये वाला हुआ सबका, किसी को कोई भी दिक्कत है तो प्लीज हाथ उठाओ। ठीक है, हो गया यहां तक सबका डन। ठीक है, अब एक और सम करो।
F x हम लोग को दे दिया है e to the power minus x, x is greater than zero. हम लोग को बोला है probability x is greater than one निकालने, तो क्या करेंगे, वन से लेके इन्फिनिटी में इंटीग्रेट कर देंगे e to the power minus x d x को। सॉल्व करके बताइए, तो e to the power minus x minus हो जाएगा, ठीक है, वन से इन्फिनिटी तो क्या हो जाएगा, minus e to the power minus infinity minus e to the power minus one, तो e to the power minus one और ये तो मेरा जीरो हो जाएगा, तो यही मेरा आंसर हो गया। बोलो ठीक है, यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत? अभी आ रहे कॉपी चेक करेंगे सबका, ठीक है। अब मेरे को कैपिटल एफ एक्स दे दिया है, one minus one plus x e to the power minus x, ठीक है, x is greater than zero. Capital F x दे दिया है मतलब इंटीग्रेटेड एक्सप्रेशन दे दिया है। अब दोबारा मत इंटीग्रेट करने लग जाना पागलों की तरह, ये इंटीग्रेट करके दिया हुआ है, खाली क्या करना है, वैल्यू पुटिंग करना है। देखो पहले हम लोग को बोला probability x is less than equal to two निकालने, तो ये क्या हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा। एफ एक्स का तो डेफिनेशन वही है, प्रोबेबिलिटी अप टू पॉइंट टू, तो क्या करेंगे, खाली एक्स के जगह में टू डालेंगे, तो डालो one minus one plus two e to the power minus two, ठीक है। मेरी तरफ देखो एक बार, ए बस लोग मेरी तरफ देखो, डिस्क्रीट में ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल टू में फर्क है, लेस देन और लेस देन इक्वल टू में फर्क है, बट कंटिन्यूअस में फर्क नहीं है। क्यों? डिस्क्रीट में ग्रेटर देन टू का मतलब दो नहीं, दो के बाद क्या, तीन, तो greater than equal to three. लेकिन कंटिन्यूअस में ग्रेटर देन टू का मतलब क्या है, two point zero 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 one, which is as good as two only. तो डिस्क्रीट में फर्क पड़ता है बट कंटिन्यूअस में फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो अब देखो इधर में, तो greater than one less than three, क्या चाहिए मेरे को, क्या चाहिए? केजीएफ देखा है? केजीएफ नहीं, केजीएफ नहीं देखा? क्या चाहिए रे?
हाँ वेरी गुड। तुम केजीएफ देखा है हर्ष? क्या बोलते, क्या चाहिए रे तेरे को, बोलो। आई साबास, तन्वी जैन बोली दुनिया, ठीक है। तो यहां पर क्या चाहिए? Probability x is less than 3 minus probability x is, wait एक सेकेंड, ग्रेटर देन 1 चाहिए, तो क्या नहीं चाहिए? लेस देन इक्वल टू 1। अरे फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन ज्ञान है तो प्रदर्शन करना चाहिए ना। ग्रेटर देन 1 चाहिए, मतलब क्या नहीं चाहिए? 1 चाहिए, क्या नहीं चाहिए? ठीक है, तो लेस देन 3 में सारा आ गया। माइनस मतलब क्या? क्या नहीं चाहिए? क्या नहीं चाहिए? लेस देन इक्वल टू 1 नहीं चाहिए। वेट वेट, तो ये क्या हो जाएगा? एफ थ्री माइनस एफ, खाली वैल्यू पुटिंग करना है, करो करो इसको। अगर ग्रेटर देन हुआ तो उसको 1 माइनस करके क्या करेंगे? लेस के फॉर्म में एक्सप्रेस करना पड़ेगा, क्योंकि CDF is always less than equal to. एक सेकेंड, एक second, probability x is greater than 4, तो 1 माइनस प्रोबेबिलिटी x is, ठीक है, 1 माइनस एफ फोर, सॉल्व करिए इसको, क्योंकि सीडीएफ हमेशा लेस देन इक्वल टू के फॉर्म में है। आपका ये जो एफ एक्स जो आपको दिया हुआ है वो क्या है? Probability capital X is less than equal to small x, ये इस फॉर्म में है, बोल के मैंने ऐसा किया।
एफ वाई मेरे को दिया हुआ है one by eight y plus one, y का रेंज दिया हुआ है, ठीक है। आपको निकालना है probability y is less than 3.2, probability 2.9 by 3.2। ये वाला क्वेश्चन करो, चलो स्टार्ट करो, क्लास वर्क है।
देखो यहाँ पर हम लोग को पीडीएफ दिया हुआ है, तो पहले वाले में होगा 2 से 3.2 1 by eight y plus one d y, ठीक है, और इसमें होगा 2.9 से 3.2 1 by eight y plus one d y, ठीक है। सॉल्व कर लो इसको। नेक्स्ट, यस मोक्ष, क्यों बनाना है? बना सकते हो बट बनाना क्यों है? ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यस प्रथम। हाँ, पहला वाला में 3.2 पुट कर सकते हैं, दूसरे वाले में एफ 3.2 माइनस एफ 2.9, हम्म, कर सकते हैं प्रथम। नेक्स्ट हम लोग को एफ एक्स दिया हुआ है six x one minus x, ठीक है। हम लोग को निकालना है probability x is less than one by four, probability x is less than, greater than half.
सॉल्व करिए इसको। तो लेस देन वन बाई फोर में क्या करेंगे हम लोग, जीरो से जीरो पॉइंट टू फाइव, और यहां पर क्या करेंगे, जीरो पॉइंट फाइव से one, f x d x, f x d x. Solve करिए इसको। इसके बाद में ये वाला क्वेश्चन करना है, एफ एक्स दिया हुआ है, ये मेरा रेंज है और हमको ये निकालना है, ठीक है। चलो स्टार्ट करो, ये दोनों क्वेश्चन करो।
कितना कितना आ रहा है आंसर? ये पहला वाला कितना आ रहा है? हाँ, फाइव बाई थर्टी टू। दूसरा वाला कितना आ रहा है? हाफ। और ये कितना आ रहा है? टू बाय, ठीक है। आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। कल तुम लोग का क्लास है, रफली ग्यारह बजे होगा, मैं अभी एग्जैक्ट टाइम जस्ट दस से पंद्रह मिनट में बता दूंगा, ठीक है। तो कल तुम लोग का थोड़ा लंबा क्लास होगा, ठीक है, दो ढाई घंटा हम लोग कल पढ़ेंगे, ठीक है। इसके आगे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ तक पूरा रिविजन करके आना, ठीक है। Thank you all of you. अभी शुरू शुरू में थोड़ा कम कम पढ़ा रहे हैं, धीरे धीरे करके पेसअप करेंगे तो तीन तीन चार चार पाँच पाँच घंटे का भी क्लास होगा, ठीक है। शुरू शुरू में भी थोड़ा कम पढ़ा रहे हैं। हाँ बोलो। ठीक है, हम ट्राई करते हैं, हम ट्राई करते हैं, ट्राई करते हैं, ट्राई करते हैं। ठीक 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 ठीक।